आज जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ ना, बहुत ज़्यादा कमाल का होने वाला है ये Projector. कुछ नया देखने को मिलने वाला है। मैं खोल के नहीं दिखा रहा कोई Projector, तो ये मत सोचना। ऑलरेडी मैं बहुत सारे Projector के Reviews कर चुका हूँ, आपको Projector खोल के दिखा चुका हूँ, Projector काम कैसे करता है ये बता चुका हूँ। अब यहाँ पे मेरे पास में एक खास Projector है, एक ईजी एक्सेस मिल जाता है इस Projector में। अगर आप Projector लेने का सोच रहे हो घर के लिए, सिनेमा हॉल बनाना चाहते हो घर को इस तरह का एंटरटेनमेंट के लिए, या Projector यूज़ कर रहे हो और परेशान हो एक प्रॉब्लम से, वो भी सॉर्ट आउट हो जाएगी इस वीडियो में।
BR Tech Films amazing tech videos देखने के लिए आज ही subscribe कीजिए।
BR Tech Films आपका स्वागत है। अगर आप Projector यूज़ करते हो, Projector के पीछे इस तरह का स्टिकर लगा होता है, इस स्टिकर को हटाओगे ना तो बहुत सारे Projector में, मैं ये नहीं कह रहा कि सारे प्रोजेक्टर्स में, लेकिन बहुत सारे Projector में आपको एक ईजी एक्सेस मिल जाएगा। कई लोगों की शिकायत आती है कि उनके Projector पे black spot आ जाता है, तो इस तरह से पूरा Projector खोलने की ज़रूरत नहीं है जिन्हें इन चीज़ों की समझ नहीं है, क्योंकि इस तरह पूरा Projector खोलने से वो और ज़्यादा ख़राब हो सकता है। तो जिनके पास में ऑलरेडी Projector है और उनको लगता है उनके लेंस पे डस्ट आ गई है या फिर कोई black spot आ रहा है, तो black spot के रीज़न बहुत सारे होते हैं। एक तो डीएमडी चिप का रीज़न हो सकता है, और डीएलपी प्रोजेक्टर्स जो होते हैं उसमें डेड हो जाते हैं पिक्सल, उसकी वजह से black spot आ जाता है। तो तब तो आपको एक प्रोफेशनल के पास जाना पड़ेगा, उसको रिपेयर करवाना पड़ेगा। लेकिन कई बार क्या होता है, हीटिंग इशू की वजह से जो यहाँ पे अंदर ग्लास लगे होते हैं lcd के आगे, lcd screen के आगे, उस पर निशान पड़ जाता है। तो वो निशान हटाने के लिए आपको ईजी एक्सेस मिल जाता है कुछ प्रोजेक्टर्स में, जैसे कि ये वाला Projector है, इसके पीछे हमें यहाँ पे एक ओपनिंग दे रखी है, एक स्क्रू था यहाँ पे जिसे मैंने हटा दिया। तो ये ओपनिंग हटाने के बाद में आप इस Projector को ऑन करके ईजीली जो है यहाँ से क्लीन कर सकते हैं। अब यहाँ से क्लीन किस तरह से करेंगे, तो मैं पहले दिखाया तो देखिए यहाँ पे ये कीस्टोन वाला ग्लास है, तो यहाँ पे निशान आ गया था, उस समय मैंने वीडियो नहीं बनाई थी, तो एक छोटा सा black spot आ गया था मेरे Projector की स्क्रीन पे। तो मैंने क्या किया, यहाँ से ईजी एक्सेस जो है यहाँ पे मिल रखा है, इसको ओपन किया और एक कॉटन बड की सहायता से, कॉटन बड की सहायता से मैंने यहाँ पे जो है इसको क्लीन कर लिया कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आपको किसी भी तरह का कोई लिक्विड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे आप चाहो तो क्लीनिंग अल्कोहल का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन वो तब करना जब वो black spot साफ़ ना हो रहा हो। लेकिन इस तरह से ईजिली वो black spot साफ़ हो जाता है। अगर वो black spot तभी भी साफ़ नहीं हो रहा है आपकी lcd या ग्लास के ऊपर से, तब समझ लीजिए या तो आपके Projector के पिक्सल्स डेड हैं या फिर उसकी डीएमडी चिप ख़राब है, जो एक बेसिक या कॉमन रीज़न होते हैं black spot के। तो इस तरह से पूरा Projector घर पे मत खोलना। हाँ, अगर स्टडी करना चाहते हो, देखना चाहते हो Projector किस तरह से काम करता है, तो ऑलरेडी वीडियो मैं बना चुका हूँ, वो शायद आप में से बहुत सारे लोगों ने देख लिया है वो वीडियो, उस वीडियो की क्लिप मैंने आपको दिखाई है। बाकी प्रोजेक्टर्स में अगर आपको बेसिक उसके लेंस को क्लीन करना है तो कॉटन बड बेस्ट है, उसका जो ग्लास होता है उसे साफ़ करने के लिए। वैसे Projector को खोलने की ज़रूरत कभी पड़ती नहीं है जल्दी से। अगर इन केस आपको कोई black spot दिखता है तो सबसे पहले आप इस चीज़ को ट्राई कर सकते हैं। बाकी अगर आप Projector इस तरह से पूरा खोलेंगे तो बहुत सारी डस्ट Projector में चली जाएगी, फिर आपको क्लीन करना में तकलीफ होगी। बाकी Projector के पार्ट्स के ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं, तो वो वीडियो आप ज़रूर देखना। एक बार इस Projector को आपको ऑन करके दिखा देता हूं बैक साइड में जो हमको ईजी एक्सेस मिला है यहाँ पे, एक बार इसको ज़रा देख लीजिए।
तो यहाँ से देखिए सब कुछ नज़र आ रहा है, हमें lcd भी नज़र आ रही है, ग्लास भी नज़र आ रहा है, तो यहाँ पे सब कुछ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे एक black spot था छोटा सा, जो शायद हीटिंग की वजह से इस Projector में आ गया था, क्योंकि इस Projector को मैं कई बार खोल चुका हूँ। तो यहाँ पे मैंने उसको कॉटन बड की सहायता से कुछ इस तरीके से जब साफ़ किया तो वो जो black spot था वो इसमें से हट गया। तो जिनको ये बेसिक प्रॉब्लम आ रही है वो इस चीज़ को ट्राई कर सकते हैं। तभी भी नहीं हटता तब तो आपको प्रोफेशनल के पास जाना होगा, लेकिन यहाँ पे जिन प्रोजेक्टर्स में आपको ईजी एक्सेस मिला है वहाँ पे आप इस तरह से इसको कॉटन बड की सहायता से साफ़ कर सकते हैं, बहुत ईजीली यहाँ पे साफ़ हो जाएगा। अब चैनल को subscribe ज़रूर कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, और हाँ मैं भी और कुछ बहुत सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। मेरे पास कुछ नए नए Gadgets हैं, मुझे समय नहीं मिल पा रहा है, मैं जल्दी से उन सारे Gadgets की वीडियो आपके लिए लेके आने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको एक क्लोजअप लुक और दिखा रहा हूँ इस Projector के बैक साइड में जो ईजी एक्सेस हमको यहाँ पे मिल रहा है। तो यहाँ पे मैंने जो है कॉटन बड को डाला था और यहाँ से इसको साफ़ कर लिया था। तो ऑन करके भी साफ़ कर सकते हैं ताकि आप black spot को डिटेक्ट कर सकें। नई videos, Amazing Gadgets देखने के लिए BR Tech Films को करिए subscribe और इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी मुझे फॉलो करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और टेक के साथ, कुछ Amazing Gadgets के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद।